तो अब इसका क्या solution है? याद करो अपनी इस addiction को और उस moment को जिस moment में जिस भी चीज से आप addicted हो वो खाने की कोई चीज हो सकती है या दारू-बारू हो सकती है, सिगरेट हो सकती है यह सब चीज है, मतलब जैसे ही वो चीज हमें दिखती है तो क्या होता है? माइंड ब्लेंक हो जाता है हम कह रहे हैं कि अम धीरे धीरे कम करके जब हम धीरे धीरे कम करते हैं तो क्या होता है? और तड़ल अपने लग जाते हो उसी के लिए, दो तरीके हमारे पस अपनी addiction से लड़ना है एक है, एक-एक करके अपनी addiction से लड़ण अगर आप बारीकी से अपनी लाइफ को अब्जर्व करोगे आपको एक या दो एडिक्शन नहीं है पता नहीं कितनी है दूसरा तरीका क्या है एक जटके में अपनी सारी एडिक्शन को कौन कर लो, the end of addiction उसका क्या रास्ता है, ध्याद से सुनना सबसे पहला ये समझना कि हमें उन चीजों से दूर नहीं जाना है उन चीजों से कुछ नहीं होता है उन चीजों के वियसे अंदर जो chemical reaction होता है पूरी बॉड़ी में वो problem है, वो हमें बानती है चीज नहीं बानती है